हलो स्टूरेंट्स वेलकम तो इगनुबडी तो देखिए आज की वीडियो बहुत सारे स्टूरेंट्स के लिए गुड न्यूज है क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हो कि इगनु में जो आपका रिजल्ट है जून 2023 का उसको अपडेट किया जा रहा है कंटीनूसली और अब इगनु के तरफ से जो आपका रिजल्ट है वो और भी जादा फास्ट अपडेट किया जाएगा और उसके मैं आपको रीजन बताता हूँ वो क्यों तो देखें सबसे पहला जो रीजन है वो ये है कि आपके जो दिसंबर 2023 के एक्जाम है वो स्टार्ट हो चुके हैं एक दिसंबर से और उन्हें एक्जाम को स्टार्ट हुए तस दिन हो चुके हैं तो इगनु को अब दिसंबर 2023 का जो रिजल्ट है उसको भी अपडेट करना पड़ेगा तो आप लोगों को पता है कि IGNU में जो result होता है वो exam के साथ साथ ही update किया जाता है और exam के start होने के 25 दिन बाद result update होना start हो जाता है तो इसलिए IGNU को पहले June 2023 के students का result update पूरी तरह करना होगा then उसको June 2023 का जो revaluation है वो भी update करना है और उसके बाद अब ये December 2023 का जो termined exam result है उसको भी update करना है तो तीन-तीन result वो लोग एक साथ update नहीं कर पाएंगे इसलिए सबसे पहले वो लोग termined exam June 2023 का result clear करेंगे जितने ज़्यादा students का वो लोग clear कर सकते हैं क्योंकि फिर उनको December 2023 का termined exam result है उसको भी update करना है तो इसलिए अब आप देखोगे कि आपका जो result है June 2023 termined exam का वो fast update होना start होगा तो ये तो पहला reason है दूसरा reason क्या है आपके result को fast update होने का देखिए जितने भी students का result है भी तक pending है चाहें फिर वो आपका June 2023 termined exam हो चाहें फिर वो आपका June 2023 revaluation का form हो या फिर revaluation का result हो एगनु को fast update result अब इसलिए भी करना पड़ेगा क्योंकि जो students का termined exam का result नहीं आया है या फिर revaluation का result नहीं आया है वो students अब re-exam भरेंगे उनके re-exam भरेंगे यानि कि उनको admission लेना होगा जनवरी session में तो जनवरी session में जिनको admission लेना होगा इगनु में उन students को pass होना जरूरी है तो जिन students की last year है उन students का result के लिए होना जरूरी है चाहें फिर वो revaluation का result हो चाहें फिर वो termined exam का result हो तो जनवरी में जब इगनु के जो admission है वो start होते हैं जैसा कि आपको पता है कि दो बार इगनु में admission start होते हैं तो अब जब जनवरी में admission start होंगे तो उसके लिए students को pass होना जरूरी है तो अब इस वज़े से भी इगनु को जो termined exam result है जून 2023 और revaluation का result है जून 2023 का दोनों को ही fast update करना पड़ेगा तो ये दो बड़े reason है जिसकी वज़े से आप सभी students का result है जून 2023 termined exam और revaluation का अब आप देखोगे fast update होना start हो जाएगा तो last जो update आया था वो आया था 9 December को revaluation का भी और termined exam का भी हाला कि जो 9 December है उस दिन Saturday था लेकिन Saturday को भी वैसे इगनु मेर result update नहीं होता है लेकिन अब इगनु मेर Saturday को भी result update करना start कर दिया है तो last update Saturday को आया था और I hope कि ये जो result update है आज भी आये तो ये दो ऐसे रीजन है जिसके वज़ेसे आपका result of fast update होगा तो I hope ये वीडियो आपको helpful लगी होगी अगर आपको ये वीडियो helpful लगती है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना और एगनु सरे related हर update और information के लिए एगनु बड़ी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना So thank you for watching this video Thank you so much